Hello guys, welcome back to the channel. और हाँ यार, आज के वीडियो में मैं कहीं हूँ नहीं एज़ यूजुअल, तो कोई बात नहीं, अगले हफ्ते से वापस से मैं कोई नई जगह जा रहा हूँ तो वीडियोस आएंगी वहाँ की भी। पर मैं सोचा आज का एक वीडियो, एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो बना दूँ जो कि वीज़ा इन्फॉर्मेशन का है। तो आप देख रहे होगे पिछले कुछ हफ्तों से मैं Indonesia Bali के जो है वीडियोस पोस्ट कर रहा था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो उनको जाके चेकआउट कर सकते हो। Anyways, coming back to the topic, तो इस वीडियो में आज आप लोग को बताऊंगा कि आप लोग कैसे Indonesia का e-Visa अप्लाई कर सकते हो। हालांकि Indonesia में जो है जब आप Bali में लैंड करते हो तो आपको वीज़ा ऑन अराइवल की भी फैसिलिटी मिलती है, जहाँ पे आपको पेमेंट करना होता है कैश के थ्रू, एंड then आप वहाँ पे वीज़ा ऑन अराइवल ले सकते हो। लेकिन वीज़ा ऑन अराइवल में क्या होता है ना कि आपको एक तो डॉक्यूमेंट शो वहाँ पे करने पड़ते हैं, और ऊपर से आपको पेमेंट की क्या पता आपका आपका कार्ड वर्क नहीं कर रहा है, आपके पास इनफ कैश नहीं है या उनके पास जो है चेंज नहीं है, तो वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, या क्या पता वहाँ पे जो लाइन लगी हुई है काफ़ी लंबी लाइन है, तो उसमें आपका समय बर्बाद हो सकता है। इसलिए Indonesia अगर आप जा रहे हैं, Bali अगर आप जाने का प्लान कर रहे हैं, तो सबसे I would say जो सबसे आसान तरीका है वीज़ा लेने का है वो है e-Visa, जो कि आपको सिर्फ फाइव हंड्रेड थाउजेंड Indonesian रुपया में मिल जाता है और इसको अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो वीज़ा ऑन अराइवल का भी ऑप्शन है, बट I would suggest कि आप e-Visa on Arrival लेके वहाँ जाओ, ताकि जब आप eVOA जब आप लेकर जाओ तो आप डायरेक्टली आप इमिग्रेशन में जा सकते हो और आपका इमिग्रेशन क्लियर हो जाएगा। तो उससे पहले मैं आपको और कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूँ, चलो हमारे लैपटॉप की स्क्रीन में चलते हैं और देखते हैं कि कैसे इसको अप्लाई करना है। उसके बाद वापस मैं आपको यहाँ पे मिलता हूँ।
तो अब हम लोग आ गए हैं हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पे और बस आपको सिंपली गूगल में सर्च करना है Indonesia e-Visa, और जैसे ही आप सर्च करोगे आपको सबसे टॉप में आ जाएगा official e visa website for Indonesia, जिसकी लिंक ये है molina dot imigrasi dot G O dot I D. तो बस आपको इसी में क्लिक करना है और जब आप इसमें क्लिक करोगे तो ये आपकी वेबसाइट खुल जाएगी, official e visa website for Indonesia. उसके बाद बस आपको यहाँ पे स्टेप्स दिखा देगा कि आपको अप्लाई करना है, फिर पेमेंट करना है, फिर आप अपना वीज़ा डाउनलोड कर सकते हो। तो बस आपको अप्लाई में क्लिक करना है। आप जैसे ही अप्लाई में क्लिक करोगे आपको सबसे पहले पूछेगा प्लीज़ चूज़ योर कंट्री, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है इंडिया। उसके बाद आपसे पूछेगा पर्पस ऑफ योर विजिट, तो आपको इसमें सेलेक्ट करना है जनरल, फैमिली और सोशल। फिर ये जो तीसरा ऑप्शन है जो कि है सब पर्पस ऑफ योर विजिट, तो इसमें भी आपको सेलेक्ट करना है टूरिज़्म। और फिर ये जो चौथा ऑप्शन है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको वीज़ा टाइप सेलेक्ट करना होता है। तो इसमें यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, tourist visa sixty days, visa on arrival जो कि थर्टी डेज़ का होता है, फिर वन ईयर का वीज़ा, फाइव ईयर का वीज़ा और टू ईयर्स का वीज़ा। तो ऑब्वियसली बात है कि आ, हमको थर्टी डेज़ का ही चाहिए। अगर आपको उससे ज़्यादा का चाहिए तो आप सिक्सटी डेज़ के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन सबसे ज़्यादा लोगों को रिक्वायरमेंट थर्टी डेज़ की होती है। तो चलो इसमें tourist visa on arrival B one select कर लेते हैं।
और इसकी जो प्राइस है वो है फाइव हंड्रेड थाउजेंड Indonesian रुपया। और यहाँ पे फिर ऑटोमेटिकली यहाँ पे थर्टी डेज़ पॉपअप आ जाएगा, इसमें और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता है। तो इसमें यहाँ पे बस आपको डिटेल एंड अप्लाई में क्लिक करना है। जब आप इसमें क्लिक करोगे तो इसमें यहाँ पे आपको अगेन दिखाएगा कि ये इसका कॉस्ट है और आप यहाँ पे आप थर्टी डेज़ रह सकते हो। इस वीज़ा की जो वैलिडिटी होती है वो होती है नाइन्टी डेज़। तो आप कंफ्यूज मत करना, Indonesia में आप सिर्फ थर्टी डेज़ ही रह सकते हो बस जो वीज़ा है, क्योंकि जब आप डाउनलोड करोगे उसके नब्बे दिनों के अंदर आप Indonesia में एंट्री ले सकते हो फॉर थर्टी डेज़। तो बस आपको यहाँ पे अप्लाई में क्लिक करना है और जैसे ही अब आप अप्लाई में क्लिक करोगे यहाँ पे आपको ऊपर में तीन ऑप्शन दिखाएंगे, upload your passport and newest formal photo, फिर आपको ये एक छोटा सा फॉर्म भरना होता है और फिर लास्ट में हमको रिव्यू करना होता है। तो चलो फर्स्ट स्टेप में तो सिर्फ ये दोनों भरना होता है, तो मैं जल्दी से अपलोड कर देता हूँ। तो मैंने ऊपर पासपोर्ट जो है उसको अपलोड कर दिया और इमेज के लिए मैंने सेम यही इमेज उठा लिया है क्योंकि ये सिर्फ मैं शो कर रहा हूँ आप लोग को दिखाने के लिए। तो उसके बाद हम लोग को नेक्स्ट में क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट में क्लिक करोगे आप यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन में आ जाओगे। तो इसमें सबसे पहले आपको पेमेंट टाइप देख लेना है, जो कि सिर्फ एक ही ऑप्शन है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड। मैं इसमें आपको रेकमेंड करूँगा कि आप कोई फॉरेक्स कार्ड से पेमेंट करना, क्योंकि जो आप पेमेंट करोगे वो Indonesian रुपया में कटेगा। तो अगर आपके पास फॉरेक्स कार्ड है तो आपको ऊपर के और एक्स्ट्रा जो होते हैं फॉरेक्स चार्जेस वो नहीं कटेंगे। तो उसके बाद आपको जो है यहाँ पे सारी जो डिटेल्स आपको एज़ it is आपके पासपोर्ट में जो लिखी है वैसे ही देना है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से ये फॉर्म भर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो है सारा इन्फॉर्मेशन भर दिया है और यहाँ पे आपको अपना इन्फॉर्मेशन देना है एग्जैक्ट एज योर पासपोर्ट। तो फॉर एग्जांपल जैसे आपका प्लेस ऑफ बर्थ में लिखा है आगरा कॉमा उत्तर प्रदेश, तो आपको सेम टू सेम वैसे ही लिखना है। तो जैसा आपके पासपोर्ट में दिया है सारे डिटेल्स वैसे भरने हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको आपका पासपोर्ट नंबर, नेशनलिटी डालनी है, पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट और पासपोर्ट कहाँ पे इशू हुआ है वो भी आपके पासपोर्ट के फ्रंट पेज में लिखा हुआ है, आपको सेम टू सेम वैसे ही लिख देना है। और यहाँ पे आगे आपसे पूछा है कि आप Indonesia में कहाँ पे रहोगे, तो आपने कुछ भी होटल बुक किया है तो उसका एड्रेस आपको डाल देना है। भले आप उस होटल में रहो ना रहो, लेकिन बुकिंग करके एक रख लेना, उसका प्रीपेड मत करना, लेकिन एक आपको होटल बुक कर लेना है और उसका एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने ऐसे ही एक एड्रेस डाल दिया है डमी सा। उसके बाद आपको यहाँ पे पासपोर्ट का आपको अपना पीडीएफ कॉपी अपलोड करना है और रिटर्न टिकट जो है वो आपको अपलोड करना है पीडीएफ के फॉर्म में। और उसके बाद आपको अपना ईमेल एड्रेस जो है यहाँ पे आपको दे देने हैं। बस इतना सही फॉर्म है और मेक श्योर करना है कि ये सारी इन्फॉर्मेशन करेक्ट है। उसके बाद जब हम नेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो ये बोलेगा कि do you want to continue your application, उसमें आपको येस करना है। आप जैसे ही उसको येस करोगे आपको आपका सारा डिटेल्स जो है वो फिर से शो करेगा। आपको बस यहाँ पे चेक करना है। ये सिर्फ इस चीज़ के लिए ताकि वो लोग इंश्योर कर सके कि आपने डबल चेक करने के बाद ही फॉर्म को सबमिट किया है। तो आपको सारा डिटेल्स क्रॉस चेक करना है और यहाँ पे चेक के बटन में क्लिक करना है।
जैसे ही आप सारे बॉक्सेस को चेक कर देते हो, आपको यहाँ सेव में आगे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यस में क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आप ये स्टेप करते हो, आपको यहाँ पर आपका दिख जाता है ट्रांजैक्शन नंबर, आपका नाम, आपका पासपोर्ट नंबर। तो यहाँ पे आप अगर अपने साथ किसी और का भी वीज़ा अप्लाई करना चाह रहे हो तो ऐड अदर करके आप सारे स्टेप्स को रिपीट कर सकते हो। और अगर आप सेम जो आपने एंट्री की है उसको रिव्यू करना चाहते हो तो इसमें ट्रांजैक्शन नंबर में क्लिक करके आप सारा इन्फॉर्मेशन जो है रिव्यू कर सकते हो। उसके बाद जब आप सारा इन्फॉर्मेशन को जब आप वेरीफाई कर लेते हो और आप पेमेंट करने के लिए रेडी हो जाते हो तो आपको बस इसमें सबमिट में क्लिक करना है। उसके बाद आप एज अ गेस्ट भी सबमिट कर सकते हो क्योंकि आपने अपना ईमेल आईडी दे रखा है। उसके बाद ये जो है फॉर्म आपका सबमिट हो चुका है सक्सेसफुली। उसके बाद आपको पेमेंट में क्लिक करना है। जैसे ही आप पेमेंट में क्लिक करते हो ये आपको आपका सारा डिटेल्स वापस से एक बार क्रॉस चेक करने बोलता है और यहाँ पे आपको पेमेंट के लिए बोलता है। आपको वापस से पेमेंट में क्लिक करना है और जैसे ही आप पेमेंट में क्लिक करोगे आपको ये पाँच लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ Indonesian रुपया का पेमेंट करने बोलता है, जिसमें से उन्नीस हज़ार पाँच सौ जो है टैक्सेस हैं। तो बस आपको यहाँ पे अपना कार्ड डिटेल्स डाल के पे करना है। उसके बाद आपके ईमेल में आपको आपका वीज़ा मिल जाएगा।
तो यार ये था प्रोसेस कैसे आपको eVOA अप्लाई करना है Indonesia का। और ये सिर्फ Bali में नहीं, अगर आप जकार्ता उतर रहे हो या Indonesia में आप कहीं और भी लैंड कर रहे हो तो ये हर जगह वैलिड है। लेकिन most of the people go to Bali, इसलिए मैं Bali का एग्जांपल ले रहा था बार बार। एनीवेज, तो जब आप ये अप्लाई करते हो उसके बाद जब आप Indonesia लैंड करते हो तो आप, आप सीधा इमिग्रेशन के काउंटर्स पे जा सकते हो, आप अपना पासपोर्ट दे सकते हो, अपना eVOA का कॉपी आपको उनको दिखाना है और जो है इमिग्रेशन ऑफिसर आपसे कुछ जनरल क्वेश्चंस पूछ सकता है। मेरे से बस उ-, उन्होंने पूछा था कि आप कहाँ पे रह रहे हो, तो मैंने बोला यहीं देनपसार में पास में रह रहा हूँ, स्टे कर रहा हूँ। तो बस उन्होंने कुछ बोला ही नहीं, कुछ पूछा नहीं, स्टैंप लगाया और जाने दे दिया। मैं आपको अपना पासपोर्ट भी दिखा दे रहा हूँ कैसा दिखता है। तो ये जो आप लोग देख रहे हो ना गाइस, ये है Indonesia का स्टिकर जो यहाँ पे आप देख सकते हो। थर्टी डेज़ का मेरे को एंट्री मिला था और बहुत ही ईजी होता है, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होती अगर आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं और आपका जो है इंटेंशन क्लियर है कि आप टूरिज़्म के पर्पज़ से जा रहे हो, आपको कोई भी खासी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो बस वहाँ जाने के लिए आपको आपकी फ़्लाइट की टिकट लगेगी और ये वीज़ा का आपका जो है प्रिंटेड कॉपी आपके पास होनी चाहिए और आपका काम बन जाएगा। वैसे समय के साथ साथ नियम बदलते हैं, तो आपको मैं रिकमेंड करूँगा आप एक बार गूगल भी कर लें कि कुछ नया रूल तो नहीं आ गया है। लेकिन अभी मैं, मैं मई में जब गया था तो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हुई। सिर्फ आपको आपकी फ़्लाइट टिकट शो करनी होती है और ये जो eVOA है उसको शो करना होता है, उसके अलावा और कुछ भी नहीं होता। इमिग्रेशन बहुत ही स्मूथली क्लियर हो जाता है। लेकिन इमिग्रेशन जब आप क्लियर करते हो उसके बाद आता है कस्टम ड्यूटी।
तो वहाँ पे जो है जब आप इमिग्रेशन क्रॉस कर लेते हो उसके बाद आपको एक छोटा सा फॉर्म भरना होता है वहाँ पे, उसमें आपको डिक्लेयर करना होता है कि आपके पास कुछ किसी भी तरह का कुछ ड्रग्स नहीं है या कुछ भी एक्स्ट्रा एक्सेस में कैश नहीं है। मेरे ख्याल से दस हज़ार यू एस डॉलर या उससे ज़्यादा आप कैरी नहीं कर रहे हो, वो शायद आपको डिक्लेयर करना होता है। तो वो भी एक छोटा सा फॉर्म है, वो आपको फिल करना होता है। आप दो से तीन मिनट लगेगा, वहाँ पे क्यू आर कोड दिया रहता है, आपको वहाँ पे स्कैन करके वो फॉर्म को भरना होता है। तो जब आप फॉर्म फिल कर लेते हो उसके बाद एक क्यू आर कोड जनरेट होता है, वो क्यू आर कोड आपको एयरपोर्ट में दिखाना होता है, वो लोग उसको स्कैन करते हैं, उसके बाद आप एयरपोर्ट आसानी से लीव कर सकते हो, अपना टैक्सी वगैरह बुक करके आप अपने हॉस्टल जा सकते हो, वहाँ पे बाइक वगैरह रेंट कर सकते हो, जो भी आपको करना है। मैंने काफ़ी वीडियोस बनाए हैं Bali के ऊपर और वहाँ से हम लोग नूसा पेनिदा आइलैंड्स गए थे, उसके ऊपर भी बनाए हैं। तो make sure you watch those video ताकि आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाए वहाँ जाने से पहले। तो बस इतना ही है यार, ज़्यादा कुछ लेंथी प्रोसेस है नहीं, बहुत ही आसान सा प्रोसेस है। और अगर आप Bali जाने का प्लान कर रहे हो तो बिल्कुल जाओ यार, अच्छी जगह है। तो बस इतना ही है, अ, अगली वीडियो में मैं आपसे मिलता हूँ और बहुत ही अच्छी सीरीज़ आने वाली है अगली सीरीज़, तो make sure you subscribe the channel. Till then see you, bye.